कोश्चन है हमारे पास इफ A प्लस वन, 2A प्लस वन, 4A माइनस वन आर इन AP देन फाइंड दा वैल्यू ओफ A तो कोश्चन हम से बोला गया है अगर ये थ्री टाम्स जो है अगर AP में हूँ तो हमें A की वैले फाइंड करनी है अब देखिए इससे पहले हम एक चीज़ देख लेते हैं देखिए आप एक बात हमेशा ध्यान रखे हैं कि अगर मैं ये बोलता हूँ कि A, B, C या कोई भी तीन टाम्स X, Y, Z भी हम बहुँ ले सकते थे कुछ भी ले सकते थे अगर कोई थ्री टाम्स जो है R in AP होती है R in AP होती है तो वहाँ से हम एक रिलेशन बना सकते हैं कि जो बीच वाली टाम्स होती है उसका 2 टाइम्स जो होता है वो एक पल होता है जो बाकी जो शुरुवात में और लास्ट में जो टाम्स होती है उन दोनों के सम के ठीके तो वही चीज हम यहाँ पर यूज करेंगे तो A प्लस 1 2 A प्लस 1 4 A माइनस 1 R in AP यह तीनों की तीनों टाम्स जो है AP में तो इसलिए हम क्या लिख सकते हैं हम लिख सकते हैं 2 इंटू यह जो बीच वाली टाम्स है इसका 2 टाइम्स 2 इंटू 2 A प्लस 1 ठीके इस टाम्स का 2 टाइम्स एक्वल होगा इसके और प्लस इसके इसके और प्लस इसके टोटल के A प्लस 1 और प्लस 4 A माइनस 1 ठीके इन दोनों को एड़ करके जो आएगा वही जो है इसके 2 टाइम्स के एक्वल होगा अब हम क्या करेंगे अंदर bracket open करेंगे तो 2 की 2 से multiply करेंगे 4A आ जाएगा प्लस 2 की 1 से करेंगे 2 आ जाएगा यहाँ पर पहला bracket ऐसे इक हो जाता है जब दूसरा bracket open करेंगे उससे पहले प्लस का sign है तो अंदर के sign change नहीं होते है minus 1 आ जाएगा minus 1 से plus 1 खतम हो जाएगा यहाँ पर 4A plus के 2 is equal to कितना जाएगा 5 है अब हम क्या करेंगे A वालों को एक तरफ ले लेंगे 4A इधर रखेंगे आप minus का 5 इधर आ जाएगा 2 को इधर ले लेंगे क्योंकि जो A वाले हैं हमने उनको एक तरफ किया है बिना A वालों को एक तरफ कर लिया है तो plus के 4A minus के 5 है तो minus के A बचेंगे is equal to minus के 2 minus से minus खतम A की value हमारे पास आजाएगी 2 यह इसका answer हो